Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, अगर आपने आई अगर आप ICICI bank के कस्टमर हैं, आपने ICICI bank से किसी भी तरह का लोन लिया हुआ है और ICICI bank के recovery agents वाले आपको परेशान कर रहे हैं, तो ये Video आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, Video को पूरा ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रॉपर मिल सके। तो दोस्तों, इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि आरबीआई ने क्या-क्या guidelines दे रखी हैं ICICI bank को, जो कि ICICI bank के recovery agents को फॉलो करना है। दोस्तों, आ-, इसके लिए आप मैं सीधा आपको वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ। आप गूगल पे सर्च करेंगे RBI guidelines for recovery agents ICICI bank, तो आपके सामने सेकंड लिंक जो भी मेंशन होगा आपको देख सकते हैं, ये ऑप्शन आपके सामने दिखा रखा है, policy on collections of dues and repossession of security ICICI bank. इस पर हम लोग पीडीएफ पे क्लिक कर देंगे। पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए बोलेगा, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद आपके सामने एक जो ये पीडीएफ ओपन हो जाएगा। ये दोस्तों ICICI bank की तो दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पर साफ-साफ दिया हुआ है policy on collections of dues and repossession of security. दोस्तों इस पॉलिसी में इन्होंने होम लोन का, credit card, personal loan, सारी पॉलिसी को दे रखा है। बट दोस्तों यहाँ पर जो मैं कवर करूँगा उन, उन कस्टमर्स के लिए condition, terms and condition cover करूंगा जिन्होंने होम लोन और जिन्होंने पर्सनल लोन और credit card पे लोन, credit card बेसिकली ले रखा है, वो, वो लोग परेशान हैं। बाकी जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो अदर होम अदर कंडीशन पे आपका एप्लीकेबल होता है, जैसे कि होम लोन पे, तो वो आप खुद पढ़ लीजिएगा, मैं उस पर ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करूँगा। मेन मेरा मोटो जो है आई-, ICICI bank के जो पर्सनल लोन के कस्टमर जो, जो हरासमेंट से परेशान है recovery agents के और credit card वाले, उनके लिए मैं ये आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। तो दोस्तों जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आप ये इंट्रोडक्शन पूरा ध्यान से पढ़ लीजिएगा। कोई भी कन्फ्यूजन आप मुझे call कर सकते हैं या फिर मुझे ईमेल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। इसमें नंबर पॉइंट टू है जनरल गाइडलाइंस, इसको आपको बहुत इंपॉर्टेंट पढ़ना है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और नंबर थ्री आपका इंगेजमेंट ऑफ recovery agencies, इन दोनों चीज़ों को आपको खास तौर पे फॉलो करना है। तो दोस्तों मैं नंबर थ्री से स्टार्ट करता हूँ, engagement of recovery, recovery agency. पहले मैं इंग्लिश में आपको बोलता हूँ, फिर मैं आपको हिंदी में अपॉइंट करके बता दूंगा। The bank may utilize the service और recovery agency of for collection of dues and repossession of securities. Recovery agency will be appointed as per regulatory guidelines issued in this regard in this respect. मतलब बैंक, अ, अपनी सर्विसेज, recovery agents की सर्विसेज ले सकती है अपने कलेक्शन और अपने पेंडिंग ड्यूज़ को, अ, कस्टमर से लेने के लिए, और उनको recovery एजेंसी के बंदों को हायर करने के लिए इन रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें सब, सबसे पहला है द नंबर वन है the name and address of all recovery agency on the bank approved panel will be placed at the bank website for information. मतलब कि बैंक ने, ने जो अप्रूव्ड पैनल ने recovery एजेंसी को हायर किया हुआ है उनकी सारी डिटेल बैंक ICICI bank की वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन के तौर पे अवेलेबल रहनी चाहिए, ताकि कस्टमर्स को खुद भी चेक कर सकता है। नंबर दो, only recovery agency from the approved panel will be engage by the bank. केवल वही recovery एजेंसीज बैंक के साथ अप्रूव काम करेंगे जिनको कि ICICI bank ने के पैनल ने अप्रूव किया हुआ है काम करने के लिए। Number three, employees of the recovery agencies after completing the mandatory debt recovery agent training will be issued valid ID cards authorizing them to collect dues from the bank. मतलब जो recovery एजेंसी के भी काम करने वाले कर्मचारी होंगे उनको एक ट्रेनिंग दी जाती है जिसको बोला जाता है डेप्ट recovery agent ट्रेनिंग। उनको उस ट्रेनिंग को कंप्लीट करना होगा और उसके बाद एक उन्हें वैलिड आईडी कार्ड इशू किया जाएगा जो कि बैंक की तरफ से होगा, जो कि बैंक के कस्टमर के लिए होगा, बैंक की तरफ से होगा, वो उनके पास रहना ज़रूरी है। Number four, in the case of bank engage service of such recovery agent seizure agencies for any recovery case, the identity of agency will be disclose to the borrower. इसमें यह बताया गया है कि बैंक जब किसी recovery एजेंसी को हायर करती है किसी कस्टमर के अगेंस्ट में उससे पैसा वसूलने के लिए, तो ये बैंक को इन्फॉर्म करना होगा उस एजेंसी के बारे में कस्टमर को पहले पहले इन्फॉर्म करना होगा जबकि वो recovery एजेंसी का अपना प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। पांचवी कंडीशन है आपका, the recovery agents engage by the bank will be required to follow a code of conduct governing by their dealings with customer. मतलब इसमें ये बताया गया कि recovery agents को बैंक के द्वारा जो बनाए गए कोड ऑफ कंडक्ट है उनको फॉलो करना होगा और जब भी वो कस्टमर से बातचीत करते हैं, कस्टमर को डील करते हैं। तो दोस्तों ये, ये तो एंगेजमेंट ऑफ recovery एजेंसी का था कि recovery एजेंसी की एंगेजमेंट बैंक के साथ किस तरह से, ये इसमें बताया गया था। अब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें दोस्तों मैं वो लेके चलता हूँ जो कि आपके लिए एज ए credit card और as a personal loan customer का अगर आपका हरासमेंट हो रहा है तो आपको ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों इसमें दिया हुआ है all the member of the staff of any person authorise by to represent our bank in collection और security representation would follow the guidelines set out below. मतलब कि सारे स्टाफ और ऑथराइज पर्सन जिनको कि बैंक ने कलेक्शंस के लिए हायर किया है उनको ये गाइडलाइंस फॉलो करनी है। इसको दोस्तों बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। Number one, customer will be in contact ordinary at the place of his choice and in the absence of any specified place at the place of his residence and if unavailable his residence at the place of business occupation. मतलब कि कस्टमर को उसकी चॉइस के आधार पर recovery एजेंसी के बंदे को उनसे मिलना पड़ेगा जो कि कस्टमर ने उसको बताया है। अगर वो वहाँ नहीं मिलता है तो उसके घर पर उसको मिलना होगा, recovery एजेंसी बंदे को, recovery एजेंसी वाले को उसके घर पर जाना होगा। और अगर वो अपने घर पर भी नहीं अवेलेबल है तो वो उसके बिजनेस और ऑक्यूपेशन प्लेस पर जा सकता है recovery की, recovery एजेंसी के लिए उनसे मिलने के लिए, लेकिन ये उसको इन्फॉर्मेशन के पहले इन्फॉर्मेशन दे के जाना पड़ेगा। नंबर दो, identity of the authority and person authorise to the bank represent follow up recovery of dues would be made known to the borrower in the first instance. मतलब कि recovery एजेंसी वाले बंदे को सबसे पहले बैंक को, अ, जो उधार करता है उसको अपनी आइडेंटिटी बतानी पड़ेगी कि वो उनके लिए फॉलोअप के लिए आ रहा है। The bank staff of any person authorised to represent the bank in collection dues और security of person will identify himself and identity card, display the identity card issued by the bank upon request. मतलब कि जब recovery एजेंसी का बंदा कस्टमर के पास आता है recovery के लिए तो उसको अपना आईडी कार्ड हमेशा ज़रूर दिखाना पड़ेगा जब भी कस्टमर उससे मांगता है, मतलब उसको रखना पड़ेगा अपने साथ रिकवरी एजेंसी के बंदे को, बिना उसके वो नहीं आ सकता है। The bank would respect privacy of its borrower, मतलब कि जो recovery agents का recovery agent होगा उसको कस्टमर की प्राइवेसी का बहुत खास तौर पे ध्यान रखना पड़ेगा। वो खुलेआम उसकी, उसको डांट नहीं सकता है, हरासमेंट नहीं उसका कर सकता है, सबके सामने सारी बातें नहीं कर सकता है पेमेंट के related. Number 4, the bank is committed to ensure that the all written and verbal communication with its borrower will be simple business language and will and bank will adopt civil manners for interaction with borrowers. मतलब कि बैंक इस चीज़ के लिए प्रतिबद्ध है कि उसके जो बंदे हैं रिकवरी एजेंसी वाले, उनको बहुत सिंपल भाषा में बात करनी है, सिविल मैनर में बात करनी है कस्टमर से रिकवरी के लिए जब वो उसके घर पर जाते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है number 5, normally the bank representative will contact the borrowers between 7 hours and 19 hours unless the specific special circumstances of any business or occupation requires the bank to connect at a different time. मतलब कि बैंक के रिकवरी एजेंसी के बंदे हैं यूजली सुबह के 7 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक कस्टमर के घर पर आ सकते हैं, कस्टमर से मिल सकते हैं, अनटिल अनलेस कि उसके साथ कुछ बिजनेस का इशू चल रहा हो या कोई स्पेसिफिक टाइम पर वो नहीं अवेलेबल हो, तो उसके बाद हद से हद वो रात के 9 बजे तक उससे मिल सकते हैं। ये भी इस, इस कंडीशन में दिया हुआ है। छठा पॉइंट है borrowers request to avoid calls at a particular time और a particular place would be honour as far as possible. मतलब कि अगर, अ, जो कस्टमर है वो रिक्वेस्ट करता है बैंक के रिकवरी एजेंसी के बंदे से कि दोस्त आपको इस वक्त कॉल नहीं करना है, तो ये रिक्वेस्ट, अ, रिकवरी एजेंसी के बंदे को मानना पड़ेगा। और अगर वो बोलता है कि आपको इस जगह पर नहीं आना है रिकवरी के लिए, तो ये भी बात उस रिकवरी एजेंसी के बंदे को समझनी होगी, recovery agent को माननी पड़ेगी। ये रूल दिया हुआ है, ये आरबीआई का गाइडलाइंस है जो कि बैंक के लिए बैंक को बोला हुआ है। अ, नंबर 7 में आपको बोलता हूँ, the bank will document the effort made by the recovery of dues and the copies of documentation sent to customer if any will be kept on record. मतलब कि बैंक सारे भी जो बातचीत हो रही है पेमेंट से रिलेटेड और उसके एक डॉक्यूमेंटेड कॉपी अपने पास रखे है, जो भी उन, अ, कस्टमर से वो लोग बातचीत चल रही है उनकी, और वो एक रिकॉर्ड के तौर पे अपने साथ रखेगा। नंबर 8, all assistance will be given to resolve disputes of differing, uh, difference regarding dues in a mutually acceptable or in a ordinary manner. मतलब, अ, बैंक और रिकवरी एजेंसी के बीच में जो भी बात होगी, अगर उनके बीच कोई तोलमोल होती है, कोई भी डिस्प्यूट होता है, तो बैंक उसको म्यूचुअली, अ, दोनों के फ़ायदे के तरीके से ही और एक सिंपल तरीके, सामान्य तरीके से उसको सॉल्व करने की कोशिश करेगा। Number 9, inappropriate occasion such as bereavement in the family और such as a culmination occasion will be avoided for making calls और विजिट। मतलब कि अगर कस्टमर के घर पे किसी की मौत हो जाती है या फिर कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, तो उस समय रिकवरी एजेंट के बंदे को कॉल नहीं करना है और उसको विजिट भी नहीं करना है, इन चीज़ से उसको बचना है basically. Number 10, the bank will also adhere to extend regulatory guidelines and fair practice code of lenders, outsourcing of finance services, code of bank commitment to the customer coverage. मतलब इसमें ये बोला गया है कि बैंक इन सारी चीज़ों को फॉलो करेगा, उसको सारे रेगुलेटरी गाइडलाइंस को फॉलो करना है जिसमें कि वो फेयर प्रैक्टिस को फॉलो करेगा और कस्टमर को ज़्यादा परेशान नहीं कर सकता है। तो दोस्तों ये जो मेन दो पॉइंट्स थे, एंगेजमेंट ऑफ रिकवरी एजेंसी और जनरल गाइडलाइंस, जो कि ICICI bank की है, जिसमें मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं कि कस्टमर केयर वाले, रिकवरी एजेंसी वाले कस्टमर को बिल्कुल भी परेशान नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप ICICI bank के कस्टमर तो आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए और आपके साथ ऐसा कुछ गलत हो रहा है तो आप उसकी रिकॉर्डिंग रख सकते हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग, वीडियो रिकॉर्डिंग रख के आप मुझे ईमेल कर सकते हैं चाहे तो, या फिर बैंक को भी इस चीज़ के रिगार्डिंग कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा Video पसंद आया होगा। आज का Video आपको मेरा कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी Video को लाइक कीजिए और नेक्स्ट Video मुझे किस टॉपिक पर बनानी है आप चाहें तो ये भी मुझे बता सकते हैं। आज के लिए बस इतने दोस्तों, thank you so much, bye bye.